हेलो हेलो हेलो, स्वागत है आप सबका haloalkanes और haloarenes के लेक्चर नंबर ज़ीरो फोर में। ये लेक्चर बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, धमाकेदार होने वाला है, क्योंकि इस लेक्चर में हम खूब सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे S N one, S N two और elimination reaction पे। ठीक है। अच्छा, ये लेक्चर थोड़ा देर से पब्लिश होगा क्योंकि कुछ काम पड़ गया था, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। और शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए haloalkanes and haloarenes। तो आपने एस एन वन और एस एन टू तो पढ़ लिया होगा, उम्मीद है। तो अब मुझे ये बताओ कि मैंने यहाँ पे चार आइसोमेरिक ब्रोमोब्यूटेन्स बनाए हैं, आइसोमेरिक ब्रोमोब्यूटेन्स बनाए हैं, मतलब चार चार कार्बन चारों में है। <coughs> अब मुझे बताओ एस एन वन का ऑर्डर क्या होगा और एस एन टू का ऑर्डर क्या होगा। मैंने आपकी कन्वीनियंस के लिए यहाँ डिग्री भी लिखी हुई है, ये डिग्री भी मैंने लिख दी है, वन डिग्री है, ये टू डिग्री है, टू डिग्री है, थ्री डिग्री है। तो मैंने यहाँ पे डिग्री भी लिख दी है। अब आप मुझे बताओ कि यहाँ पे हमारा ऑर्डर क्या होगा रिएक्शन का, हमारा ऑर्डर क्या होगा रिएक्शन का, एस एन वन रिएक्शन का पहले बताओ। तो सबसे फास्ट कौन रिएक्ट करता है? Three degree, three degree react करता है। तो हमारे पास फोर्थ वाला थ्री डिग्री है, तो फोर्थ सबसे तेजी से रिएक्ट कर, ये मैं एस एन वन की बात कर रहा हूँ, एस एन वन। फिर कौन रिएक्ट करेगा, फिर कौन रिएक्ट करेगा? <clears throat> देखो देखो देखो, ध्यान से देखो, ये भी दो डिग्री है, ये भी दो डिग्री, क्योंकि यहाँ पे ब्रोमीन, अ, एक मिनट एक मिनट एक minute, sorry sorry sorry, I am really sorry, this is this is this is what, this is two degree but this is one degree, sorry. हाँ ठीक है, अब बताओ फिर उसके बाद कौन रिएक्ट करेगा? सीधी सी बात है, थर्ड वाला रिएक्ट करेगा। फिर उसके बाद कौन रिएक्ट करेगा? तो सेकंड और फर्स्ट दोनों ही वन डिग्री हैं। लेकिन एक बात बताओ, कार्बोकैटायन किसका ज्यादा स्टेबल होगा? मुझे बताओ, कार्बोकैटायन किसका ज्यादा स्टेबल होगा? तो भाई सीधी सी बात है कि यहाँ से ब्रोमीन निकलेगा तो इस कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, और यहाँ पे दो मेथाइल ग्रुप लगे हुए हैं, ये दोनों मेथाइल ग्रुप क्या करेंगे, प्लस आई इफेक्ट दिखाएँगे, और प्लस आई इफेक्ट मतलब इंडक्टिव इफेक्ट से इस पॉजिटिव चार्ज को कम करेंगे। लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे हमको क्या दिख रहा है कि यहाँ पे तीन कार्बन है, दिख रहा है, यहाँ पे हमारे पास तीन कार्बन है, है ना। अब देखो यहाँ पे ये जो दो मेथाइल ग्रुप लगे हुए हैं, इनके द्वारा जो, हमेशा ध्यान रखना, मेथाइल ग्रुप का इंडक्टिव इफेक्ट ज्यादा होता है एथाइल ग्रुप से या किसी भी और ग्रुप से। तो यहाँ पे मेथाइल ग्रुप क्योंकि दो दो लगे हुए हैं, इसकी वजह से ये इंडक्टिव इफेक्ट ज्यादा शो करेगा और ये इंडक्टिव इफेक्ट कम शो करेगा। ध्यान रखो, यहाँ पे भी इंडक्टिव इफेक्ट आएगा और यहाँ पे भी आएगा, लेकिन यहाँ दो मेथाइल लगा हुआ है जिसकी वजह से यहाँ प्लस आई इफेक्ट ज्यादा होगा, यहाँ प्लस आई इफेक्ट कम होगा, तो उसकी वजह से ये जो कार्बोकैटायन बनेगा ये ज्यादा स्टेबल होगा। तो यहाँ पे फोर्थ, फिर थर्ड, फिर second and then there would be first. ठीक है, इस पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, सुन लो मेरी बात, देखो ध्यान से, इस पे, इस पे पॉजिटिव चार्ज आएगा। अब इस पे अगर पॉजिटिव चार्ज आएगा तो उस पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज करने के लिए सी एस थ्री दो है, दो मेथाइल ग्रुप हैं, तो वो प्लस आई इफेक्ट से इलेक्ट्रॉन देंगे। और यहाँ पे ये जो ग्रुप है ये केवल एक ग्रुप है, देखो इस, इस वाले कार्बन पे भी पॉजिटिव चार्ज आएगा, लेकिन यहाँ पर केवल एक ग्रुप लगा हुआ है तो केवल एक प्लस आई आएगा, और यहाँ पे दो दो ग्रुप्स लगे हुए हैं तो यहाँ पे दो प्लस आई इफेक्ट होंगे। तो एस एन वन तो हमने देख लिया, अब बताओ मुझे इसी में एस एन टू का ऑर्डर क्या होगा। एस एन टू का तो मैंने बताया स्टेरिक हिंड्रेंस, अब सबसे तेज वन डिग्री, फिर टू डिग्री, फिर थ्री डिग्री, तो थ्री डिग्री तो सबसे बेकार होगा, तो फोर्थ वाला तो सबसे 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 बेकार होगा, उसके बाद फिर थर्ड वाला आएगा, थर्ड वाला आएगा, उसके बाद अब तुम चेक करो कि सेकंड और फर्स्ट में स्टेरिक हिंड्रेंस कहाँ पे ज्यादा है, सेकंड और फर्स्ट में स्टेरिक हिंड्रेंस कहाँ पे ज्यादा है, बताओ स्टेरिक हिंड्रेंस कहाँ पे ज्यादा है। तो भैया दो मेथाइल ग्रुप्स यहाँ पे लगे हुए हैं तो यहाँ पे स्टेरिक हिंड्रेंस ज्यादा होगा, तो उसकी वजह से क्या होगा कि इसके बाद फिर सेकंड वाला रिएक्ट करेगा and then there would be first. तो इतना आपको समझ में आ गया क्या बेटा? देखो एस एन वन में सबसे तेज फोर्थ वाला, फिर थर्ड वाला, फिर सेकंड वाला and then there would be first. S N two में फोर्थ वाला, फिर थर्ड वाला, फिर सेकंड वाला and then there would be first. ठीक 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 ठीक, पक्का। चलो फिर से देखो ध्यान से, एस एन वन में हमारे पास थ्री डिग्री सबसे तेज, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री। वन डिग्री में भी हमने देखा, चेक किया कि मेथाइल ग्रुप्स दो लगे हुए हैं, कहाँ पे, यहाँ पे, जिसकी वजह से प्लस आई इफेक्ट यहाँ ज्यादा होगा और यहाँ कम होगा, क्योंकि यहाँ के फिर एक ही प्लस आई, अम, इफेक्ट शो करने वाला ग्रुप लगा हो, यहाँ दो दो ग्रुप हैं, तो इसकी वजह से क्या होगा, एस एन वन इसमें फास्ट होगा, इसमें धीमे होगा। अच्छा, एस एन टू की अगर हम बात करें तो एस एन टू में हम स्टेरिक हिंड्रेंस देखते हैं तो थ्री डिग्री फिर टू डिग्री। अब वन डिग्री में दो मेथाइल ग्रुप है तो यहाँ स्टेरिक हिंड्रेंस ज्यादा होगी और इसमें कम होगी। ठीक है बेटा, आ गई बात समझ में, पक्का? चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो elimination reaction में क्या होता है। मैंने बताया था कि जब तुम्हारे पास लिखा हो, अब इसमें हम कौन सा डिस्कस करने वाले हैं, इस चैप्टर में हम E one, sorry, E two elimination reaction discuss करेंगे। ई वन elimination reaction हम अल्कोहल में डिस्कस करेंगे, उसमें डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल होता है। यहां इस चैप्टर में हम E two elimination reaction discuss करते हैं। तो E two elimination reaction क्या है, इसमें हम अल्कोहलिक के ओ एच का इस्तेमाल करते हैं। किसका इस्तेमाल करते हैं? अल्कोहलिक के ओ एच का इस्तेमाल करते हैं।
और यहाँ पे क्या होता है, ये प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट कर लेता है। कहाँ से एब्स्ट्रैक्ट करता है? बोले बीटा पोजीशन से। अब ये बीटा पोजीशन क्या है? तो मैंने कहा एक कार्बन ये, दूसरा कार्बन ये और तीसरा कार्बन ये। यहाँ पे मैंने लगा दिया ब्रोमीन। तो ये वाला कार्बन बेटा अल्फा कार्बन कहलाता है, ये वाला कार्बन बीटा कार्बन कहलाता है, ये वाला कार्बन गामा कार्बन कहलाता है। तो जो बीटा कार्बन पे लगा हाइड्रोजन है उसको एब्स्ट्रैक्ट करता है ये OH माइनस। इसमें से OH माइनस जो आता है अल्कोहलिक के OH में से, वो बीटा हाइड्रोजन पे लगे, सॉरी बीटा कार्बन पे लगे हाइड्रोजन को एब्स्ट्रैक्ट करता है, मतलब बीटा हाइड्रोजन को खींच लेता है अपनी तरफ। और यहाँ पे क्या आ जाती है, अल्फा और बीटा के बीच में एक डबल बॉन्ड आ जाती है। ठीक है, तो हमें समझ में आ गया कि अल्फा और बीटा क्या है। अल्फा वो पोजीशन जिससे हेलोजन अटैच है और बीटा उसका जस्ट, जस्ट बगल वाली पोजीशन है। ठीक है, अच्छा अब मैं ले रहा हूं एक हेलो एल्केन, जैसे मैंने लिया दो ब्रोमोपेंटेन। तो देखो दो ब्रोमोपेंटेन मैं कैसे बनाऊंगा, दो ब्रोमो है ना, दो ब्रोमो, ये ब्रोमो एंड दिस इज, तो दो ब्रोमोपेंटेन, ठीक है, दो ब्रोमोपेंटेन ये मैंने ले लिया बेटा, दो ब्रोमोपेंटेन क्या लिया है, दो ब्रोमोपेंटेन लिया है। अब मैंने क्या किया, मैंने इसकी रिएक्शन कराई with alcoholic KOH, alcoholic KOH। अब बताओ मुझे इसमें अल्फा कार्बन कौन सा है, तो बच्चे बोलेंगे भाई अल्फा कार्बन तो यही है, इसी से ब्रोमीन अटैच है। बीटा कौन सा है, बच्चे बोलेंगे बीटा ये भी है और बीटा तो ये भी है, अल्फा के बगल वाला बीटा होता है तो बगल में तो ये भी है और बगल में ये भी है। अच्छा, अब अगर मैं यहां से हाइड्रोजन निकालता हूं तो एल्कीन कैसा बनेगा देखना, जब मैं यहां से एक हाइड्रोजन निकालता हूं तो यहां पे डबल बॉन्ड आएगा, तो एल्कीन कैसा बनेगा, अरे एल्कीन बनेगा, एल्कीन बनेगा कुछ ऐसा। देखो यहां से क्या होता है, ब्रोमीन निकलता है और यहां से एक हाइड्रोजन निकलता है, तो इस कार्बन की एक वैलेंसी फ्री हो गई, इस कार्बन की एक वैलेंसी फ्री हो गई, डबल बॉन्ड आ गया और यहां पे बेटा ये बन गया। तो एक तो ये एल्कीन अपने पास बना, बन गया, ठीक। अगर मैं यहां से एक हाइड्रोजन निकालता हूं और यहां से तो ब्रोमीन निकलेगा ही, यहां से एक हाइड्रोजन निकालता हूं और यहां से ब्रोमीन निकालता हूं तो क्या होगा, तो यहां पे डबल बॉन्ड आएगी। तो यहां से अगर मैं हाइड्रोजन निकालता हूं तो कैसा एल्कीन बनेगा, हमने कहा ऐसा बनेगा भाई, रुको एक, तो कैसा बना, ऐसा बनेगा C H three C H two C H two C H double bond C H two.
अब एक थे अलेक्जेंडर सेट्जेव भाई साहब। कौन थे? अलेक्जेंडर सेट्जेव भाई साहब। ये अलेक्जेंडर सेट्जेव भाई साहब ने अपना एक रूल दे दिया कि कौन सा एल्कीन ज़्यादा मात्रा में बनेगा, कौन सा एल्कीन कम मात्रा में बनेगा। एक्सपेरिमेंटली हमने देखा कि ये वाला एल्कीन मेजर है, ये ज़्यादा बनता है, और ये वाला एल्कीन बेटा माइनर है, ये कम बनता है। तो <clears throat> देखा क्या गया, देखा ये गया कि ये वाला मेजर है तो मेजर क्यों है, वो वाला एल्कीन ज़्यादा बनेगा जो ज़्यादा स्टेबल होगा। अच्छा, कौन वाला ज़्यादा स्टेबल है? वो वाला ज़्यादा स्टेबल है, वो वाला ज़्यादा स्टेबल है जहां पे ज़्यादा नंबर ऑफ एल्काइल ग्रुप्स जुड़े हुए हैं डबली बॉन्डेड कार्बन से, जहां पे ज़्यादा नंबर ऑफ एल्काइल ग्रुप। देखो ये वाला कार्बन और ये वाला कार्बन कैसा है, डबली बॉन्डेड है, ठीक है। इसको अलग कर लो, इसको अलग कर लो, ऐसे अलग कर लो, इस कार्बन कार्बन को अलग कर लो, ठीक है बेटा, इसको तुम अलग कर लो, ठीक। इसके बाद देखो कि एल्काइल ग्रुप्स कितने हैं, तो एक तो ये मेथाइल ग्रुप हो गया, ये पहला एल्काइल ग्रुप, और ये हमारा दूसरा एल्काइल ग्रुप, ठीक। चलो बहुत अच्छी बात है। अब देखो यहां पे इस कार्बन को अलग कर लो, यहां पे इस कार्बन को अलग कर लो, उसके बाद देखो कितने एल्काइल ग्रुप्स, तो हमने कहा ये एल्काइल ग्रुप है, केवल केवल ये एल्काइल ग्रुप है। तो बताओ किसमें नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन ज़्यादा है, किसमें नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन ज़्यादा है? तो हमने कहा तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ अल्फा हाइड्रोजन इसमें है। अब ये अल्फा हाइड्रोजन क्या है? सॉरी सॉरी, आज कुछ गड़बड़ हो रही है, आज कुछ गड़बड़ हो रही है। हाँ तो देखो यहाँ पे देखो भाई, पढ़ाई करोगे गड़बड़ी होगी, हर तरीके की परेशानियां आएंगी, बट आपको पढ़ते रहना है। कुछ भी हो जाए, एक भी दिन पढ़ाई नहीं छूटनी चाहिए, बाकी ज़िंदगी में कुछ भी हो जाए, ठीक है ना। तो आज वैसे ही बहुत थोड़ा सा गड़बड़ रहा है मामला, और ये फ़ोन भी गिर गया, ठीक है। चलो देखो यहाँ पे हमारे पास थ्री हाइड्रोजन, तो ये जो डबल बॉन्ड है, ये डबल बॉन्ड है, ये डबल बॉन्ड है, कार्बन कार्बन की ये डबल बॉन्ड है। अब देखो इस कार्बन कार्बन की डबल बॉन्ड से जुड़े जो एल्काइल ग्रुप्स हैं उनके पास कितने हाइड्रोजन हैं? इस कार्बन कार्बन की डबल बॉन्ड से जुड़े जो एल्काइल ग्रुप्स हैं उनके पास कितने हाइड्रोजन हैं? तो देखो तीन, तीन छः सात आठ, आठ अल्फा हाइड्रोजन है। इस कार्बन कार्बन की डबल बॉन्ड से, इस कार्बन कार्बन की डबल बॉन्ड से जुड़े कितने अल्फा हाइड्रोजन हैं?
सात अल्फा हाइड्रोजन है, देख पा रहे हो, तीन चार पाँच छः सात, सात अल्फा हाइड्रोजन है। देखो कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड से कौन सा एल्काइल ग्रुप जुड़ा हुआ है, उसमें कितने हाइड्रोजन लगे हैं वो काउंट कर लो, वही अल्फा हाइड्रोजन है। जिसमें जितने ज़्यादा नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन होते हैं वो एल्कीन उतना ज़्यादा स्टेबल हो जाता है हाइपर कॉन्जुगेशन से, ध्यान रखना। हाइपर कॉन्जुगेशन से वो एल्कीन उतना ज़्यादा स्टेबल हो जाता है जिसके पास जितने ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन होते हैं। तो ये वाला एल्कीन ज़्यादा स्टेबल है तो ये ज़्यादा मात्रा में बनेगा, ठीक है, ये ज़्यादा मात्रा में बनेगा और ये वाला एल्कीन कम मात्रा में बनेगा। अभी हम इस पे क्वेश्चंस भी करेंगे, अभी हम इस पे क्वेश्चन भी करेंगे, ठीक है। और आखिरी में मैं एक एक्सेप्शन बताऊंगा जहां सेट्ज़ेफ रूल फॉलो नहीं होता, टर्शरी ब्यूटॉक्साइड आयन के केस में सेट्ज़ेफ रूल नहीं लगेगा, तो अभी वो बाद में बताएंगे। पहले S N one, S N two और elimination reaction पे कुछ क्वेश्चंस अपन देख लेते हैं। चलो बेटा, ये जेई 2020 का सवाल है, सितंबर में हुआ था। The major product obtained from E two elimination of three bromo two fluoropentane. अभी जो हमने एलिमिनेशन पढ़ा वो E2 हुआ है, E2 elimination ही पढ़ा है, E1 elimination हम नेक्स्ट चैप्टर में करेंगे। तुमसे पूछा है the major product obtained from E two elimination of three bromo two fluoropentane. तीन ब्रोमो दो फ्लोरोपेंटेन का जब हम एलिमिनेशन कराएंगे तो क्या होगा, कौन सा मेजर प्रोडक्ट हमारा बनेगा। ट्राई करो इसको, कौन सा ऑप्शन सही है, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ कौन सा ऑप्शन सही है। ठीक है, मैं अभी करता हूं, ठीक है, आपके साथ हम करते हैं, उसके बाद आप बताना मुझे कि क्या-क्या करना है। तो थ्री ब्रोमो टू फ्लोरोपेंटेन याद रखो। तो ये देखो मैंने बना दिया है स्ट्रक्चर थ्री ब्रोमो टू फ्लोरोपेंटेन का, थ्री ब्रोमो टू फ्लोरोपेंटेन का हमने स्ट्रक्चर यहाँ पे ड्रॉ कर दिया है। अब बताओ मुझे, यहाँ पे जब हम अल्कोहलिक के ओ एच डालेंगे और पकड़ के हीट कर देंगे तो एलिमिनेशन चलेगा। एलिमिनेशन में यहाँ पे देखो दो हेलोजन्स हैं, एक तो ब्रोमीन भी है और एक फ्लोरीन भी है। किसको हटाओगे, कौन आसानी से हट जाएगा? जो आसानी से हट जाएगा उसी को हटाओगे। दुनिया में भी तो यही होता है, जो ज़्यादा सिंसियर होता है, जो सीधा साधा होता है, है ना, उसी पे सारा दबाव होता है। तो यहाँ पे भी वही है, जो आसानी से हट जाएगा उसको हटा दोगे। और मैंने बताया था कि कौन सबसे ज़्यादा आसानी से हट जाता है, गुड लिविंग ग्रुप कौन सा है। सबसे पहला तो आयोडीन है, आयोडीन इसमें कहीं है नहीं।
उसके बाद फिर ब्रोमीन आता है, फिर क्लोरीन आता है, और सबसे बेकार लीविंग ग्रुप जो है वो फ्लोरीन है, ये तो हटेगा ही नहीं। तो कौन हटेगा? ब्रोमीन। पिछले लेक्चर में जाके देखना बेटा, मैंने बताया है आपको कि आर आई, फिर आर बी आर, फिर आर सी एल, फिर आर एफ, ये रेट होता है, है ना, क्योंकि आयोडीन बहुत सबसे अच्छा लीविंग ग्रुप है, उसके बाद फिर ब्रोमीन है, फिर क्लोरीन है, फिर फ्लोरीन है, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा बताओ कौन लीव कर जाएगा, कौन आसानी से निकल जाएगा? हमने कहा ये निकल जाएगा। अच्छा ये निकल जाएगा तो इसके रिस्पेक्ट में ही तो हम बीटा देखेंगे। तो ये अगर अल्फा कार्बन है तो ये वाली पोजीशन बीटा और ये भी पोजीशन बीटा। अब बताओ कौन सा एल्कीन हमारा ज्यादा मात्रा में बनेगा? यहां से हाइड्रोजन हटाएंगे तो यहां पे बेटा डबल बॉन्ड आएगी, और यहां से हाइड्रोजन हटाएंगे तो यहां डबल बॉन्ड आएगी, मतलब एक साथ में नहीं आएंगी। हम अज्यूम कर रहे हैं एक बार यहां से हटाएंगे और एक बार यहां से हटाएंगे, यहां से हटाएंगे तो यहां पे, यहां से हटाएंगे तो यहां पे। अब बताओ, देखो यहां से अगर हम हाइड्रोजन हटाएंगे तो डबल बॉन्ड यहां आएगी, तो देखो बनाते हैं, यहां से जब हम हाइड्रोजन हटाएंगे तो डबल बॉन्ड यहां आएगी, तो देखो बनाते हैं एच थ्री सी सी, यहां से हाइड्रोजन हमने हटा दिया, ये fluorine double bond C H, यहां से ब्रोमीन हट गया, C H two C H three. कोई दिक्कत? कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल भी तो नहीं होनी चाहिए। अच्छा यहां से अगर हम हाइड्रोजन हटाएंगे, यहां से हम हाइड्रोजन हटाएंगे तो डबल बॉन्ड कहाँ आना चाहिए? यहां पे आना चाहिए। तो देखो क्या होगा, C S three C H fluorine, ठीक है ना, C S three C H fluorine, फिर यहाँ पे सी एच, यहाँ पर हमारे पास B R, sorry B R तो हट गया ना यहाँ पे, हाँ ठीक है, और यहाँ से हम हटाएंगे तो डबल बॉन्ड, ठीक है, C H and then there is C S three. अब देखो डबल बॉन्ड पकड़ो, डबल, डबल बॉन्ड वाले कार्बन को पकड़ो, हमने एक तो ये पकड़ लिया, ठीक। अब यहाँ पे देखो कितने अल्फा हाइड्रोजन है, तो ये तीन और तीन चार पाँच, पाँच और छः सात आठ, आठ अल्फा हाइड्रोजन इस एल्कीन में हमको मिल रहे हैं। इस एल्कीन में देखो, इस कार्बन को पकड़ लो, ये डबल बॉन्ड वाले कार्बन है, इनको हटा दो, तीन चार पाँच छः सात, सात अल्फा हाइड्रोजन हमको मिल रहे हैं। इसका मतलब क्या बनेगा? इसका मतलब क्या बनेगा? इसका मतलब ये वाला एल्कीन बनेगा, ये वाला एल्कीन बनेगा। अब मैं आपको ऑप्शंस दिखा रहा हूं, ठीक है, ऑप्शंस दिखा रहा हूं। बताओ बेटा, the major product obtained from E two elimination of three bromo two fluoropentane is. अभी हमने जो प्रोडक्ट बनाया वो कौन सा है? अरे सर इनमें से तो कोई सा भी नहीं है, तो बेटा दिमाग लगाओ अभी हमने क्या बनाया था। मैं फिर से दिखा रहा हूं अभी तुमको, ये बना है, ऐसा कहाँ पे है?
बताओ, यही तो है, है ना, सी एस थ्री और फ्लोरीन और C S C S two C. Copy pen लेके बैठा करो, कम से कम क्वेश्चंस तो सॉल्व किया करो खुद से। बिल्कुल ऐसे ही बैठ जाते हो जैसे कथा कहानी चल रही, सत्यनारायण कथा में आगे प्रसाद मिलेगा आखिरी में। ठीक है, ठीक है बेटा, चलो और क्वेश्चंस देखते हैं। चलो बेटा क्वेश्चन नंबर सात देखिए ध्यान से। क्वेश्चन नंबर सात में आपके पास रिएक्टिविटी ऑर्डर पूछा गया डिहाइड्रोहेलोजनेशन के लिए, मतलब E2 elimination reaction के लिए रिएक्टिविटी ऑर्डर क्या होगा। Reactivity order of halides for dehydrohalogenation is, तो एल्काइल फ्लोराइड, फिर क्लोराइड, फिर ब्रोमाइड, फिर आयोडाइड। बी ऑप्शन है आयोडाइड, फिर ब्रोमाइड, फिर क्लोराइड, फिर फ्लोराइड। सी ऑप्शन है आयोडाइड, फिर क्लोराइड, ब्रोमाइड, फिर fluoride, and same D, D option है फ्लोराइड, फिर आयोडाइड, फिर ब्रोमाइड, क्लोराइड। अब बताओ क्या होगा इसमें, सही उत्तर बताना है। अरे भैया आयोडीन अच्छा लीविंग ग्रुप है तो आसानी से निकल जाएगा, निकल जाएगा तो तुरंत ही डिहाइड्रोहेलोजनेशन हो जाएगा, तो बी ऑप्शन सही होना चाहिए। तो बी ऑप्शन हमारा क्या होगा, देख सकते हैं आप, करेक्ट आंसर क्या आ रहा है, बी आ रहा है। ठीक है ना, आगे बढ़ते हैं। चलो बेटा क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए। Which of the following undergoes nucleophilic substitution exclusively by S N one mechanism. S N one mechanism से ही जिसमें सब्स्टिट्यूशन हो रहा है, एक है बेंजाइल क्लोराइड, ओए रेजोनेंस मिल रही है भाई, ethyl chloride, chlorobenzene and isopropyl chloride. बना लो, बना सकते हो, हैं। बेंजाइल क्लोराइड क्या होगा, देखो बेंजाइल क्लोराइड क्या होगा, ये होगा, ये अपने पास बेंजाइल क्लोराइड होगा। दूसरा हमारे पास क्या होगा, एथाइल क्लोराइड होगा। तीसरा हमारे पास क्या होगा, क्लोरोबेंजीन होगा। ये तो बिल्कुल ही बेकार है, है ना, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे डबल बॉन्ड के करीब आएगा जब ये क्लोरीन हटेगा। और आइसोप्रोपाइल क्लोराइड इज दिस, मतलब दो डिग्री। अब बताओ कौन सा वाला सबसे तेज एस एन वन देगा। तो मैंने बताया था जहाँ पे बेंजाइलिक आ जाए या एलाइलिक आ जाए या थ्री डिग्री आ जाए तो वो सबसे तेज देता है। तो यहाँ पे हमको बेंजाइलिक मिल गया है तो ये सबसे तेज देगा, तो बेंजाइल क्लोराइड हमारा सबसे तेज होगा। तो करेक्ट ऑप्शन जो हमारा आएगा that would be view answer, देखो correct answer is A, benzyl chloride. Clear है बात। चलो क्वेश्चन नंबर सत्रह देखो, ए I P M T दो हज़ार आठ में पूछा था। In a S N two substitution reaction of the type R B R plus C L in the presence of, ये बेटा डी एम एफ है, गलती से यहाँ पे डी एन एफ लिख दिए हैं, ये डी एम एफ है, डायमेथाइल फॉर्मामाइड, आर सी एल और बी आर माइनस। कौन सी रिएक्शन है, एस एन वन है कि एस एन टू है कि एलिमिनेशन है? तो एलिमिनेशन में हमने अल्कोहलिक के ओ एच रिएजेंट यूज़ किया था। डी एम एफ हमने कहाँ पे यूज़ किया था? ये पोलर ए प्रोटिक सॉल्वेंट है, याद आ रहा है, एस एन टू रिएक्शन में यूज़ किया था। तो एस एन टू रिएक्शन में रेट सबसे ज़्यादा किसका होता है? वन डिग्री का, उसके बाद फिर टू डिग्री का, फिर थ्री डिग्री का। तो यहाँ पे देखो तुम्हारे पास वन डिग्री वाले, एक तो ये वाला है, ये तो दो, ये तो ये भी वन डिग्री है, देखो ध्यान से, ये भी वन डिग्री है, ये भी वन डिग्री है, है ना, और ये भी वन डिग्री है, सारी वन डिग्री है। अब इसमें कौन सबसे तेज एस एन टू देगा? अच्छा, ये इन्होंने डी एम एफ भी दे दिया और ऊपर भी लिख दिया कि भैया ये एस एन टू है, मतलब हर तरफ से इन लोगों ने बच्चों को कि बच्चा सही कर दे कैसे भी करके। हाँ, डी एम एफ भी दे देते तो केवल हमको पता चल जाता कि ये एस एन टू रिएक्शन हो रही है। तो बताओ <coughs> कौन सा वाला सबसे तेज देगा? In a S N two substitution reaction of the type R B R plus C L minus gives us R C L plus B R minus, which one of the following has the highest relative rate? तो कौन सा सबसे तेज देगा? वन डिग्री देता है, तो सारे ही वन डिग्री हैं। स्टेरिक हिंड्रेंस देखो, स्टेरिक हिंड्रेंस मतलब जितना एल्काइल ग्रुप कम हो, जितने एल्काइल ग्रुप्स कम हो उतना तेजी से देगा। तो देखो यहाँ पे तो हमारे पास C S three C H two propyl bromide है, एन प्रोपाइल ब्रोमाइड, तीन कार्बन है यहाँ पे। यहाँ पे देखो दो मेथाइल लगे हुए हैं, यहाँ पे तो तीन तीन मेथाइल लगे हुए हैं, तो सबसे बेकार हो गया। और यहाँ पे एथाइल ब्रोमाइड है, तो देखो सबसे कम कार्बन हमको कहाँ दिख रहे हैं? एथाइल ब्रोमाइड में। इसका मतलब यह है कि यहाँ पे सबसे कम स्टेरिक हिंड्रेंस होने वाला है। तो क्योंकि यहाँ सबसे कम स्टेरिक हिंड्रेंस होगा, सबसे तेज कौन देगा? एस एन टू डी वाला, ठीक है ना। एस एन टू कौन सबसे तेज देगा? डी वाला। तो देख लेते हैं, तो देख पा रहे हो कि करेक्ट ऑप्शन क्या है? डी है, ठीक है ना। विश्वास हो गया? विश्वास तो तुम लोगों को रहता नहीं हमारे पे, ठीक है, अब हो गया, चलो ठीक। आप देखो क्वेश्चन नंबर फाइव, यहाँ पे ये देखो तुम्हारे पास वन डिग्री क्या है? एल्काइल ब्रोमाइड है, ये क्या हो रहा है? हाँ, वन डिग्री तुम्हारे पास एल्काइल ब्रोमाइड है, और इसमें मैंने क्या डाला? सोडियम साइनाइड डा-, डाला है। तो यहाँ पे क्या हो गया? सब्स्टिट्यूशन हो गई है। देखो सी एन जाके ब्रोमीन की जगह पे लग गया है और सोडियम की जगह पे ब्रोमीन आ गया, तो एन ए बी आर बन गया है। किसमें सबसे तेज होगी? Ethanol, methanol, N comma N dimethyl formamide और डी है पानी। तो आंसर तुमको दिख रहा है कि सी है, ठीक है, आंसर तुमको दिख ही रहा है कि सी है, लेकिन क्यों है? देखो बाकी सारे जो हैं वो पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट्स हैं, केवल डायमेथाइल फॉर्मामाइड ऐसा है जो कि पोलर ए प्रोटिक सॉल्वेंट है, और पोलर ए प्रोटिक सॉल्वेंट में क्या होता है? एस एन टू चलती है, और एस एन टू सबसे तेज किस में चलती है? वन डिग्री एल्काइल हैलाइड में। तो देखो ये वन डिग्री एल्काइल हैलाइड है, इसका मतलब अगर यहाँ पे टर्शरी अल्काइल हैलाइड दिया गया होता तो हमारा जो ऑप्शन होता वो कोई पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट का होता, लेकिन यहाँ पे क्योंकि वन डिग्री और one degree S N two ही देता है, कभी भी एस एन वन नहीं देगा, और एस एन टू हमारी पोलर ए प्रोटिक सॉल्वेंट में तेज होती है, तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, N comma N dimethyl formamide. ठीक है बेटा, आ गई बात समझ। चलो ये क्वेश्चन नंबर नाइन देखो, कल ही बताया है, कल ही बताया है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखो, the decreasing order of boiling points of alkyl halides is. तो एल्काइल हैलाइड्स में जो बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर है वो क्या होता है, सबसे ज़्यादा किसका होता है, आर आई का, फिर आर बी आर का, फिर आर सी एल और फिर आर एफ। कारण क्या है, van der Waals force of attraction सबसे ज़्यादा आयोडीन, क्योंकि वो किस पे डिपेंड करते हैं, सरफेस एरिया पे डिपेंड करते हैं। तो आयोडीन का सरफेस एरिया सबसे ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, आर आई में सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट होता है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। तो आर आई, फिर आर बी आर, फिर आर सी एल, फिर आर एफ। ठीक है, तो नाइन्थ का क्या हो गया, सी हो गया। चलो बेटा question number fourteen, one four, fourteen, fourteen देखना है। Which of the following is least reactive in a nucleophilic substitution reaction. अब उसने ये नहीं कहा एस एन वन में कि एस एन टू में, किसी भी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में कौन सबसे घटिया है। ए I P M T दो हज़ार चार का सवाल, कौन सबसे बेकार है। तो यार ए वाला देखो टर्शरी अल्काइल हैलाइड है, कार्बोकैटायन बहुत स्टेबल बन जाएगा, तो एस एन वन बहुत आसानी से देगा। सेकंड वाला देखो, सेकंड वाले में तुम्हारे पास जब ये क्लोरीन निकलेगा तो पॉजिटिव चार्ज जो आएगा वो डबल बॉन्ड के जस्ट बगल में आएगा और ये बहुत ही अनस्टेबल होता है, तो ये वाला नहीं देगा। सी वाला एस एन टू दे सकता है। डी वाला अगर हम देखें तो यहाँ पे ये एलाइलिक है और एलाइलिक भी बहुत इफेक्टिव होता है एस एन वन देने के लिए। तो हम देख पा रहे हैं, अरे देखो बी वाला ऑप्शन देखो ज़रा ध्यान से, बी वाला ऑप्शन ये है, सॉरी सॉरी बी वाला ऑप्शन क्या है, C H two double bond C H C L. ठीक है, ये क्या है, ये क्या है, ये विनाइलिक है। ठीक है, ये विनाइलिक है। और मैंने बताया था कि अगर तुम यहाँ से क्लोरीन निकालने का सोचोगे भी तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आने लगेगा, जो कि डबल बॉन्ड के जस्ट बगल में है, जल में मछली प्यासी है और ये बहुत ही अनस्टेबल होता है, जिसकी वजह से ये बनता ही नहीं है या बहुत हाई टेम्परेचर पे बनता है। तो लीस्ट रिएक्टिव जो होगा न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में वो बी होगा। तो व्यू आंसर कर लेते हैं और आपको भरोसा हम दिला देते हैं, तो करेक्ट आंसर is B. ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखो बेटा, which one is most reactive towards S N one reaction. S N one reaction के प्रति मोस्ट रिएक्टिव क्या है? तो देखो हमारा A option, B option, C option, D option, कौन सा वाला सही है?
कौन सा वाला सही है, कौन मोस्ट रिएक्टिव है? तो जहाँ पे ज़्यादा हमारे पास फेनाइल ग्रुप होंगे वहाँ ज़्यादा रेजोनेंस होगी, कार्बोकैटायन ज़्यादा स्टेबल बन जाएगा। अब यहाँ पे तो देखो सी वाले ऑप्शन में दो फेनाइल ग्रुप लगे हैं, सी सिक्स एच फाइव और C six H five. C six H five बेटा फेनाइल ग्रुप होता है, ठीक है। सी सिक्स एच फाइव क्या होता है? फेनाइल ग्रुप होता है। तो यहाँ पे हमारे पास दो दो ठो फेनाइल ग्रुप लगे हैं और साथ में सी एस थ्री भी लगा है। तो ध्यान से देखो ये कुछ ऐसा बनेगा, ध्यान से देखोगे, ध्यान से देखोगे तो ये कुछ ऐसा बनेगा। और ये क्वेश्चन मैं करा चुका हूँ आपको, ये एन सी ई आर टी का क्वेश्चन है। ये सी एस थ्री हो गया और यहाँ पर ये इस तरीके से इस पे पॉजिटिव चार्ज आने लग जाएगा। तो तुम देखोगे कि ये पॉजिटिव चार्ज एक तो ये रेजोनेंस से स्टेबलाइज होगा, दूसरा हमारे पास ये किससे स्टेबलाइज होगा, इस सी एस थ्री के प्लस आई इंडक्टिव इफेक्ट से। तो इस वजह से हमारा सबसे स्टेबल कार्बोकैटायन सी के केस में बनेगा। बाकी तुम चेक कर सकते हो और किसी केस में उतना स्टेबल नहीं बन रहा है। पहला वाला ही बहुत स्टेबल है बट वहाँ पे इंडक्टिव इफेक्ट नहीं आ रहा। दूसरे वाले में दो रेजोनेंस नहीं मिल रही, तीसरे वाले में रेजोनेंस भी है इंडक्टिव इफेक्ट भी है, दो दो <coughs> रेजोनेंस है और इंडक्टिव इफेक्ट है। चौथे वाले में आप देखोगे तो केवल एक रेजोनेंस है। तो कौन सा ऑप्शन सही है? सी वाला। तो देखो मैं तुमको दिखा देता हूँ विश्वास के लिए, करेक्ट आंसर इज सी, ठीक है ना। तो अब यार हम शुरू करने वाले हैं Williamson synthesis. सर ये यहाँ क्यों पढ़ा रहे हो, ये तो हम ईथर में पढ़ते ही हैं। तो बेटा ईथर तुम्हारे सिलेबस से कट चुका है तो ईथर तो तुम्हें नहीं पढ़ना है, लेकिन Williamson synthesis ज़रूर पढ़नी है। Williamson synthesis is the synthesis of ethers, ठीक है ना। तो मैं इसकी जनरल इक्वेशन लिख रहा हूँ। देखो हमारे पास एक होता है आर एक्स, ठीक, मतलब एल्काइल हैलाइड। एल्काइल हैलाइड की जब हम रिएक्शन कराते हैं, एल्काइल हैलाइड की जब हम रिएक्शन कराते हैं सोडियम एल्कोक्साइड के साथ, सोडियम एल्कोक्साइड के साथ का मतलब, सोडियम एल्कोक्साइड के साथ का मतलब R O minus N A plus. अब बेटा तुम अल्कोहल जब पढ़ोगे ना तो तुमको पता चलेगा कि ये जो अल्कोहल होते हैं ये थोड़ा सा एसिडिक कैरेक्टर शो करते हैं। अब किसी भी एसिड को तुम अगर किसी एक्टिव मेटल के साथ रखते हो तो क्या होता है, यहाँ पे क्या होगा, हाइड्रोजन गैस लिबरेट होगी और यहाँ पे हमारे पास सोडियम एल्कोक्साइड बन जाएगा। तो यहाँ से वो चीज़ उठ करके आई है। देखो अल्कोहल थोड़ा सा एसिडिक कैरेक्टर शो करते हैं, एसिडिक कैरेक्टर शो करते हैं, उसकी रिएक्शन, उस एसिडिक कैरेक्टर को प्रूव करने की रिएक्शन क्या है, ये वाली, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा तुमको क्या करना है, यहाँ पे तुम देख पा रहे हो कि यहाँ पे हमारा सोडियम एल्कोक्साइड बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्या बना, alkoxide, sodium alkoxide in the presence of alkyl halide, in the presence of alkyl halide. यहाँ से क्या करो, एक्स हटाओ और यहाँ से सोडियम हटाओ, यहाँ से एक्स हटाओ और यहाँ से सोडियम हटाओ। यहाँ पे तुम्हारे पास क्या बन जाएगा, यहाँ पे तुम्हारे पास एक तो ईथर बन जाएगा और एन ए एक्स हट जाएगा, ईथर बन जाएगा और एन ए एक्स हट जाएगा। तो इसी को बेटा ईथर कहा जाता है। अब यहाँ पे दो एल्काइल ग्रुप सेम हो ज़रूरी नहीं है, दोनों एल्काइल ग्रुप्स अलग-अलग भी हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसमें कौन सी बड़ी बात थी? अच्छा, ये एक नेम्ड रिएक्शन है तो तुमको पता तो होनी चाहिए कि ये Williamson synthesis है। अब देखो, जैसे मैंने यहाँ पे ले लिया सी एच थ्री आई और यहाँ पे ले लिया C two H five O minus N A plus, तो यहाँ पे बड़ी आसानी से तुम बना लोगे C two H five O C H three plus N A I. इसमें तो कोई दिक्कत तुम्हें आई नहीं। लेकिन यहाँ पे बेटा एलिमिनेशन और सब्स्टिट्यूशन के बीच में चलता है कंपटीशन। क्या चलता है? कंपटीशन। तो एलिमिनेशन और सब्स्टिट्यूशन के बीच में कंपटीशन चलता है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि कब एलिमिनेशन होने वाला है और कब सब्स्टिट्यूशन होने वाला है? तो उसके लिए कुछ ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगा जो कि आपको बहुत हेल्प करेंगी आगे। तो देखो, हम कैसे पता करेंगे कि यहाँ पे एलिमिनेशन होगा कि सब्स्टिट्यूशन होगा। उससे पहले आपको ये फील आना चाहिए कि यहाँ पे कंपटीशन चलता है, तो वो मैं बता रहा हूँ। देखो अब बेटा तुमको एक चीज़ यहाँ ध्यान रखनी है, Williamson synthesis generally, generally Williamson synthesis जो है, Williamson synthesis S N two reaction का एग्जाम्पल है। किसका एग्जाम्पल है? S N two type of reaction का एग्जाम्पल है, एस एन टू। अब यहाँ पे तुम देखो एस एन टू में क्या होता था, कौन सबसे बढ़िया तरीके से एस एन टू देते थे? हमने कहा जो एल्काइल हैलाइड्स प्राइमरी होते थे, प्राइमरी एल्काइल हैलाइड्स बहुत अच्छे से एस एन टू देते थे। तो यहाँ पे जो न्यूक्लियोफाइल, अब एस एन टू की मैकेनिज्म याद है ना, क्या होता था एस एन टू में? क्या होता था एस एन टू में? हमारा न्यूक्लियोफाइल आता था, देखो न्यूक्लियोफाइल आता था, ओ एच माइनस मान लो हमारा न्यूक्लियोफाइल होता था। न्यूक्लियोफाइल मतलब जिस पे निगेटिव चार्ज है या फिर जो जिसके पास क्या प्रोटॉन की कमी है, जिसको पॉजिटिव चार्ज की तलाश है। न्यूक्लियो मतलब न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में पॉजिटिव चार्ज होता है, फाइल मतलब लविंग, तो जिसको पॉजिटिव चार्ज से बहुत बहुत बेइंतहा मोहब्बत है वो न्यूक्लियोफाइल है। अब ये न्यूक्लियोफाइल जो होता था ये यहाँ पे आता था और यहाँ से ये हटता था और यहाँ पे ये पीछे से अटैक करता था, एक ही स्टेप में ये रिएक्शन होती थी। अब बताओ बेटा यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल क्या है? तो हमने कहा निगेटिव चार्ज, तो ये हमारा पूरा क्या है, न्यूक्लियोफाइल। अभी एकदम से नहीं समझ में आएगा, धीरे धीरे आएगा, ठीक है, एवरीथिंग टेक्स टाइम। तो यहाँ पे ये हमारा जो है ये पूरा क्या है, ये हमारा जो है ये पूरा क्या है बेटा, ये हमारा जो है ये पूरा क्या है, न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है बच्चा, ये हमारा न्यूक्लियोफाइल है। अब ये न्यूक्लियोफाइल आकर के इस पे अटैक करता है, पीछे से अटैक करता है और यहाँ से ये हटता है। तो देखो क्या बनेगा, यहाँ से ये हटेगा और ये पीछे से अटैक करेगा, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, इसको हटा दो और इस, इस पूरे पार्ट को जोड़ दो। तो देखो C H three ठीक है, सी एच थ्री, ये वाला सी एच थ्री, ठीक है, ये वाला C H three, C H three, ये वाला ओ के साथ जुड़ गया, तो O C C H three C H three C H three, ठीक है, ठीक है ना, आ गई बात समझ, बहुत आराम से, ठीक। तो ये बन गया और साथ में एन ए बी आर बन गया, ठीक। ये तो हो गया कि जब हमने प्राइमरी क्या लिया, एल्काइल हैलाइड लिया, और यहाँ पे जो हमारा सोडियम एल्कोक्साइड था वो देखो यहाँ पे कैसा है, यहाँ पे ये जो बल्कियर ग्रुप्स लगे हुए हैं देखो तीन तीन, लेकिन इन बल्कियर ग्रुप से कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये बल्कियर ग्रुप किसमें लगे हुए हैं, न्यूक्लियोफाइल में। यही एल्काइल हैलाइड में लगे होते तो एलिमिनेशन चल जाती। अब देखो, अब यहाँ पे हमने बिल्कुल उल्टा खेल कर दिया। उल्टा खेल क्या किया, यहाँ पे जो एल्काइल हैलाइड लिया वो हमने कैसा लिया, थ्री डिग्री, और यहाँ पे ये हमारा क्या है, न्यूक्लियोफाइल है। देखो ये बेटा हमारा क्या है, ये हमारा क्या है, न्यूक्लियोफाइल। तो ये क्या करेगा, अटैक करेगा। किस पे अटैक करेगा, इस कार्बन पे अटैक करेगा, और यहाँ से ये ब्रोमीन क्या होगा, निकल जाएगा, ठीक है, निकल जाएगा, बहुत अच्छी बात है। तो ये जब यहाँ पे अटैक करेगा तो अटैक करने के लिए इसको जगह भी तो चाहिए। ये तीन तीन अल्काइल ग्रुप्स बैठे हुए हैं, ये इस न्यूक्लियोफाइल को अप्रोच ही नहीं करने देंगे। हम कहते हैं नहीं स्टेरिक हिंड्रेंस आ गया, और steric hindrance S N two reaction में बहुत ज़्यादा घातक होता है। तो यहाँ तीन तीन बैठे हैं, अब ये जो तीन तीन है ये इसको अटैक ही नहीं करने देंगे। तो यहाँ पे स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से एस एन टू बेटा नहीं चल पाएगी, एस एन टू नहीं चल पाएगी। तो यहाँ क्या चलेगी, यहाँ बेटा एलिमिनेशन चल जाएगी। तो एलिमिनेशन कब चलेगी, जब एल्काइल हैलाइड हमारा टर्शरी होगा in the case of Williamson synthesis. तो जब एल्काइल हैलाइड हमारा टर्शरी है तो यहाँ पे क्या चल गई, elimination reaction चल गई। अब एलिमिनेशन कैसे होगा, तो हमने कहा ये वाला हमारा अल्फा कार्बन और ये हमारा बीटा कार्बन, ये भी बीटा, ये भी बीटा, कहीं से भी तुम एक हाइड्रोजन हटा करके यहाँ पे डबल बॉन्ड लगा दोगे, वही एल्कीन तुम्हें मिलेगा। तो देखो यहाँ पे मैंने इस वाले से एक हाइड्रोजन हटा दिया और यहाँ पे मैंने एल्कीन बना दिया। देखो ये एल्कीन बन जाता है। एलिमिनेशन में हमेशा ध्यान रखना बेटा, एल्कीन बनता है। तो यहाँ पे एल्कीन बन गया, समझ में आ गई बात। यहाँ पर हमारे पास क्या बन गया, एल्कीन बन गया। और यहाँ से जो हमने हाइड्रोजन निकाला था वो इसके साथ मिलके क्या बना लेगा, C S three O H, मतलब अल्कोहल बना लेगा, और एन ए बी आर. यहाँ पे एलिमिनेशन चल गई। कब एलिमिनेशन चल गई Williamson synthesis में, जब हमारा एल्काइल हैलाइड टर्शरी था। तो यहाँ पे क्या था सर, यहाँ पे बेटा एल्काइल हैलाइड प्राइमरी था, भले ही हमारा न्यूक्लियोफाइल जो था वो टर्शरी था। न्यूक्लियोफाइल से मतलब नहीं होता है, एल्काइल हैलाइड से मतलब होता है। एल्काइल हैलाइड अगर टर्शरी मिल जाएगा तो Williamson synthesis नहीं हो पाएगी, एल्कीन बन जाएगा, elimination reaction डोमिनेट कर जाएगी। समझ में आ गई ये बात।
ठीक है, तो ध्यान रखना इस बात का कि एल्काइल हैलाइड कैसा है। जैसे कि एनसीईआरटी का ही एक क्वेश्चन मैं तुमको बता रहा हूँ, ठीक है। देखो बताओ बेटा यहाँ पे क्या बनेगा। पहली बात तो तुम्हें यह समझ में आना चाहिए क्या ये Williamson synthesis है। तो देखो एक एल्काइल हैलाइड है, दूसरा सोडियम एल्कोक्साइड है, मतलब ये Williamson synthesis है ईथर बनाने वाली। एस एन टू से चलती है, लेकिन एस एन टू यार थ्री डिग्री एल्काइल हैलाइड में कहाँ ही चल पाता है। तो यहाँ पे एस एन टू तो नहीं होगी, क्यों? क्योंकि ये जो एल्काइल हैलाइड है ये हमारा कैसा है, थ्री डिग्री है बेटा, थ्री डिग्री एल्काइल हैलाइड, तो इसमें एस एन टू तो नहीं चलेगी, भूल से भी मत चला देना। तो क्या होगा सर, एलिमिनेशन होगा। कैसे होगा? हमने कहा ये हमारा क्या है, ये हमारा न्यूक्लियोफाइल है, ये हमारा क्या है, ये हमारा न्यूक्लियोफाइल है। ये न्यूक्लियोफाइल आकर के क्या करेगा, अटैक करेगा। ये न्यूक्लियोफाइल आकर के क्या करेगा, अटैक करेगा। जब ये न्यूक्लियोफाइल आकर के अटैक करेगा तो यहाँ से क्या हो जाएगा कि क्लोरीन निकलेगा। अच्छा, लेकिन इसको अटैक करने की जगह भी तो चाहिए, तीन तीन एल्काइल ग्रुप्स बैठे हैं, तो यहाँ पे क्लोरीन तो बेटा निकलेगा, यहाँ पे क्लोरीन तो निकल जाएगा, लेकिन यहाँ पे एलिमिनेशन चल जाएगा। तो यहाँ पे जो हमारा प्रोडक्ट बनेगा, मेजर प्रोडक्ट, मेन प्रोडक्ट, वो ये बनेगा, देखो एल्कीन बन जाएगा, साथ में C two H five O H plus N A C L, plus N A C L. तो ये तीन चीज़ें हमारे पास बन गई हैं, ये तीन चीज़ें अपने पास बन गई हैं। समझ में आ गई बात? अच्छा, अब मैं दूसरी रिएक्शन दे रहा हूं, चीज़ें पलट जाएंगी, देखना ध्यान से। बताओ बेटा क्या होगा, बताओ बेटा क्या होगा। अब इस केस में यहां पे क्या होगा, यहां पे देखो, यहां पे क्या हो रहा था, यहां पे ये न्यूक्लियोफाइल एज अ बेस काम कर रहा था। बेस हमेशा क्या करता है, बेस हमेशा, बेस मतलब O H minus, O H minus क्या करता है, प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट करता है। इसलिए यहाँ पे इसने क्या किया, यहाँ से एक प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट कर लिया है ना। यहाँ से जो ये चीज़ थी, ये चीज़ जो थी, इसने क्या किया, एक, एक प्रोटॉन खींच लिया, एब्स्ट्रैक्ट कर लिया, ले लिया, तो यहाँ पे एल्कीन बन गया। यहाँ पे क्योंकि ये वन डिग्री एल्काइल हैलाइड है और एस एन टू बड़े आसानी से चल सकती है, तो यहाँ पे ये एज अ न्यूक्लियोफाइल काम करेगा। जब बेटा एलिमिनेशन होता है तो वही न्यूक्लियोफाइल, वही न्यूक्लियोफाइल, वही न्यूक्लियोफाइल क्या काम करता है, एज अ बेस काम करता है और प्रोटॉन खींच लेता है। जब थ्री डिग्री एल्काइल हैलाइड मिल जाएगा तो वो बेस की तरह काम करेगा, जब वन डिग्री मिल जाएगा तो वो न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। ठीक है, अब ध्यान से देखो यहाँ पे क्या मिला हमको, तो यहाँ पे बेटा एस एन टू चलेगी तो यहाँ पे ईथर मिल जाएगा। सीधी सी बात है, एन ए सी एल उड़ा दो और ईथर बना दो। अब बच्चे ये सब चीज़ें इग्नोर कर देते हैं खुद से पढ़ते हुए, तो यहाँ पे टीचर का काम यही होता है कि इन सब चीज़ों पे स्पेशल एम्फेसिस दे, क्योंकि ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। सबको पता है Williamson synthesis क्या होती है, बट किसी को नहीं पता कि अगर मैं एल्काइल हैलाइड ही चेंज कर दूं, उसकी डिग्री ही चेंज कर दूं, तो प्रोडक्ट्स बदल जाएंगे, एलिमिनेशन चल जाएगा और सब्स्टिट्यूशन चल जाएगा। तो उम्मीद है यहाँ तक समझ में आ गया होगा। चलो अब नीट में आया हुआ क्वेश्चन देखो। Question number 24 A I P M T 2011, बहुत बच्चों को नहीं समझ में आया था। तो देखो यहाँ पे पहली रिएक्शन दे रखी है in the presence of ethyl alcohol, दूसरी रिएक्शन दे रखी है in the presence of alkoxide ion, दूसरी रिएक्शन दे रखी है in the presence of alkoxide ion. तो पहली वाली और दूसरी वाली दोनों रिएक्शन कैसी हैं? पहली वाली कौन सी है? देखो पहली वाली में जो मीडियम है वो अल्कोहल है, अल्कोहल मीडियम मतलब पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट। दिख रहा है? दिख रहा है? Is there any problem with it? एक मिनट, कुछ शायद क्वेश्चन में गड़बड़ी हो गई है, एक मिनट। हाँ तो बेटा क्वेश्चन वही है, क्वेश्चन में गड़बड़ी नहीं है। मुझे लग रहा था एक में अल्कोहल बनेगा और एक में ईथर बनेगा, बट क्वेश्चन सही है, क्वेश्चन वही है। अब बताओ, ये वाली एस एन वन, ये वाली एस एन टू, ये वाली एस एन टू, ये वाली एस एन टू, ये वाली एस एन वन, ये वाली एस एन टू, ये वाली एस एन वन, क्या है? चार ऑप्शंस हैं तुम्हारे पास, बताओ कौन सा ऑप्शन सही है। सोचो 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 सोचो, सोच लो आराम से, कोई जल्दी नहीं है। अगर तुम्हारे दिमाग में एस एन वन आ रहा है तो ये ध्यान रखना कि एस एन वन कभी प्राइमरी एल्काइल हैलाइड में नहीं होता। और एलिमिनेशन अगर आ रहा है तो एलिमिनेशन पहली बात तो ऑप्शन में ही नहीं है, और एलिमिनेशन में हमेशा एल्कीन बनता है। तो बचा क्या? एस एन टू। लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर सबने पहले वाले का एस एन वन दिया है, दूसरे वाले का एस एन टू दिया है, हर साइड पे, कुछ साइड्स पे सही आंसर है। देखते हैं इस साइड पे क्या है, ठीक है। तो दोनों का ही, दोनों ही रिएक्शन, ये देखो ये भी Williamson synthesis है, यहाँ पे भी ईथर बन रहा है और यहाँ पे भी ईथर बन रहा है, तो दोनों ही एस एन टू हैं। तो S N two and S N two, इसमें कोई है डी ऑप्शन, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही होना चाहिए, ठीक है, करेक्ट आंसर। तो यहाँ पे हमको ये चीज़ ध्यान रखनी है। देखो Williamson synthesis में अगर ईथर बनेगा, ईथर ही बनता है, ईथर बनेगा तो वो एस एन टू है। अगर कभी एल्कीन बन गया, और एल्कीन कब बनेगा? जब हमारा एल्काइल हैलाइड टर्शरी हो जाएगा, तो हमारा न्यूक्लियोफाइल उसको अप्रोच नहीं कर पाएगा, तो उससे क्या होगा, वो न्यूक्लियोफाइल बेस की तरह काम करके एच प्लस आयन को एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा, उससे क्या होगा, एल्कीन बन जाएगा। तो एल्कीन बनेगा तो एल्कीन हमने क्या पढ़ा, देखो एल्कीन हमने पढ़ा कि एक तो अल्कोहलिक के ओ एच से बनता है, अल्कोहलिक के ओ एच से जो बनता है वो सेट्सेफ प्रोडक्ट मैक्सिमम होता है, और यहाँ पे जो बनता है वो हमारा एल्कीन बनता है बाय एब्स्ट्रैक्शन ऑफ प्रोटॉन। हमेशा एल्कीन वो वाला बनाना जो कि, जो कि हमारा काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो, मतलब सेट्जेफ प्रोडक्ट को फॉलो करे, सेट्जेफ रूल को फॉलो करे, ठीक है। अब बताओ, इसका आंसर बताना है भाई। अब मैंने तुमको फंसाया है बढ़िया से, मैंने लेक्चर के शुरुआत में ही बताया था कि एक एक्सेप्शन बताऊंगा सेट्जेफ रूल का। बताओ, यहाँ पे मैंने सी एच थ्री की जगह सी टू एच फाइव कर दिया। अब बताओ, अब बताओ, देखो यहाँ पे सबसे पहले जो एल्काइल हैलाइड हमने लिया है वो टर्शरी है, तो यहाँ पे सीधी सी बात है कि Williamson synthesis तो नहीं होने वाली, यहाँ एलिमिनेशन चल जाएगा क्योंकि ये एज अ बेस आएगा, ये एज अ बेस आएगा, इसको क्या बोलते हैं, टर्शरी ब्यूटॉक्साइड आयन। तो ये एज अ बेस आएगा और ये बेस की तरह क्या करेगा कि प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करेगा। अब कौन से प्रोटॉन को बेटा एब्स्ट्रैक्ट करेगा? <clears throat> देखो अगर हम इस प्रोटॉन को निकल, निकालते हैं या इसको निकालें, एल्कीन सेम ही बनेगा, तो ये हमारा अल्फा कार्बन और ये बीटा कार्बन, ये बीटा कार्बन एंड सिमिलरली ये भी हमारा बीटा कार्बन है। तो अगर हम इस वाले प्रोटॉन को निकालते हैं तो यहाँ पे जो हमारे पास बनेगा वो बनेगा कुछ इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे जो बनेगा वो यही तो बनेगा। यहाँ पे तुम काउंट कर लो जरा अल्फा हाइड्रोजन, तो ये वाले कार्बन तो हटा ही दो, डबल बॉन्ड वाले अल्फा हाइड्रोजन काउंट करोगे तो यहाँ पे पाँच और छः सात आठ, आठ ही मिल रहे हैं, आठ ही मिल रहे हैं हमको, ठीक है, ठीक है। अच्छा, अब अगर हम बनाएं यहाँ से अल्फा हाइड्रोजन निकालें तो बेसिकली अगर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं सी टू एच फाइव को C H three C H two खोल दिया मैंने, C C H three C H three B R. हम यहाँ से अल्फा हाइड्रोजन निकालें, सॉरी बीटा, बीटा हाइड्रोजन निकालेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, कैसा एल्कीन बनेगा। तो यहाँ से जब हम निकालेंगे तो यहाँ डबल बॉन्ड आएगी, तो देखो क्या होगा, यहाँ पे हमारे पास C H three C H double bond C, C H three C H three और ये हमारा बन गया बी आर. एक दो तीन, अरे ये तो कितना कार्बन खाना खाएगा, <clears throat> कुछ गड़बड़ हो रही है क्या?
एक, दो, तीन और एक, चार है तो सही, एक ही हाइड्रोजन निकाला है तो यहाँ तो ये सही है, यहाँ पे ये क्या हो गया? अरे सॉरी सॉरी, मैं ब्रोमीन हटाना भूल गया। सही है सही है, एकदम सही है, मैं ब्रोमीन हटाना भूल गया, यहाँ से भी ब्रोमीन हटेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा कि इस डबल बॉन्ड को पकड़ लो, तो यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन गिनो, तीन तीन छः सात आठ नौ, नौ अल्फा हाइड्रोजन। तो बेटा बनना तो ये चाहिए, ये सेटजेफ है, मतलब इसमें ज़्यादा नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन है तो बनना तो ये चाहिए। और जिसमें कम नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन होते हैं वो माइनर प्रोडक्ट कहा जाता है, उसको हम हॉफमैन प्रोडक्ट भी कहते हैं, हॉफमैन प्रोडक्ट। तो बनना तो सेटजेफ चाहिए ये वाला, लेकिन इस एक केस में बनता हॉफमैन है। कारण सुन लो, कारण ये है कि ये जो यहाँ बेस है वो क्या करता है, अल्फा सॉरी बीटा हाइड्रोजन को खींचेगा। अब ये बेस की तरह क्यों काम कर रहा है ये तो समझ में आ ही गया, क्योंकि यहाँ पे टर्शरी अल्काइल हैलाइड है, तो ये न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा नहीं, ये बेस की तरह काम करेगा। अब बेस की तरह काम करेगा तो ये क्या करेगा, क्या करेगा, क्या करेगा, बीटा हाइड्रोजन को खींचेगा। अब इसके लिए आसान कहाँ से पड़ेगा बीटा हाइड्रोजन को खींचना, यहाँ से, यहाँ से कि यहाँ से? बेचारा ये इतना बल्कि बेस है, ये इतना बल्कि बेस है कि ये अंदर घुस ही नहीं पाएगा, यहाँ से ये खींच ही नहीं पाएगा। सुनो ध्यान से, ये इतना बल्कि बेस है कि अंदर घुस ही नहीं पाएगा और यहाँ से ये बीटा हाइड्रोजन को खींच ही नहीं पाएगा, तो ये ऊपर ऊपर से बीटा हाइड्रोजन को खींच लेगा, मतलब यहाँ से और यहाँ से। आ रही है बात समझ में? नहीं आ रही है? अरे बोलो, बात समझ में आई नहीं आई? नहीं आई। सुनो ध्यान से, ये इतना बल्कि बेस है, देखो तीन तीन बल्कि ग्रुप्स लगे हुए हैं यहाँ पे, तीन तीन बल्कि ग्रुप्स लगे हुए हैं यहाँ पे। तो हमेशा ध्यान रखना कि ये वो वाला बीटा हाइड्रोजन खींचेगा जो ऊपर ऊपर है, अंदर घुस घुसेगा नहीं है। तो यहाँ पे क्या होगा कि सेटजेफ प्रोडक्ट बनेगा नहीं, मतलब ये वाला बीटा हाइड्रोजन ही खींचेगा नहीं, ये वाला खींचेगा, ये वाला खींचेगा, दोनों केस में यही वाला प्रोडक्ट आएगा। ये हॉफमैन प्रोडक्ट है, यही वाला मेजर प्रोडक्ट रहेगा इस केस में जब हमारा कुछ ऐसी कंडीशन बन जाए तो। अच्छा सर, हमने तो पहले भी लिया था, क्या लिया था? यही वाला बेस लिया था और हमने यहाँ पे ऐसा कोई एल्काइल हैलाइड नहीं लिया था, बट हमने प्राइमरी एल्काइल हैलाइड लिया था। तो वहाँ पे बेटा एक ही तरीके का एल्कीन बन सकता है, वहाँ पॉसिबिलिटी ही नहीं है कि हॉफमैन तुम बना लो और सेटजेफ तुम बना लो। और तुम्हारे स्कूल लेवल पे भी जो क्वेश्चंस आएंगे उसमें पॉसिबिलिटी नहीं होगी कि तुम हॉफमैन भी बना लो और सेटजेफ भी बना लो। तो Williamson synthesis वाला जो क्वेश्चन आता है उसमें तुम एक ही एल्कीन बना पाओगे और वही एल्कीन तुम्हारा रहेगा, उसमें तुम हॉफमैन और सेटजेफ नहीं बना पाओगे। तुम देखोगे किसमें, जैसे मैंने जो क्वेश्चन कराया था वो ये है, बेटा सवाल ये था, तो यहाँ पे ये वाला देखो, ये वाला, तो यहाँ पे बेटा तुम ये बताओ, यहाँ से तुम हाइड्रोजन निकालो, तुम यहाँ से निकालो, चाहे यहाँ से निकालो, एल्कीन तुमको सेम ही मिलने वाला है। बट इस केस में बेटा ऐसा नहीं था, यहाँ से निकालो, यहाँ से निकालो, सेम एल्कीन मिलेगा, बट यहाँ से निकालोगे तो एल्कीन डिफरेंट हो जाएगा। ये वाला बनना चाहिए था बट बनता ये वाला है। क्यों? क्योंकि ये जो बेस है ये काफ़ी बल्कि है, अंदर घुस के ये वाला बीटा हाइड्रोजन खींच नहीं पाएगा, जिसकी वजह से ये वाला ऊपर वाला खींच लेगा, जिसकी वजह से हॉफमैन प्रोडक्ट डोमिनेट कर जाएगा। तो यहाँ पे हमारा क्या होता है कि, अ, सेटजेफ रूल वायलेट हो जाता है। इसीलिए मैंने Williamson synthesis पूरी आपको पढ़ाई थी। तो उम्मीद करता हूँ लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर कुछ चीज़ें नहीं भी आ रही हैं समझ में तो बेटा हम जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे ना, चीज़ें अपने आप क्लियर होती जाएंगी। हम जैसे जैसे क्वेश्चंस करेंगे, अगले लेक्चर में और क्वेश्चंस करेंगे। तो अगला लेक्चर आखिरी होने वाला है haloalkanes और haloarenes का। पॉली हेलोजन कंपाउंड्स मैं नहीं पढ़ाऊंगा, वो एनसीईआरटी का है, वो एनसीईआरटी से आप आर्टिकल पढ़ लेना, हो जाएगा आपका काम, ठीक है। उसमें कुछ भी नहीं आता है, कुछ जनरल नॉलेज के, जैसे डीडीटी कहाँ पे स्टोर होता है, डीडीटी का फॉर्मूला क्या होता है, इस तरीके से डीडीटी का फुल फॉर्म क्या होता है, इस तरीके के क्वेश्चंस आपके पास आते हैं। डीडीटी का फुल फॉर्म बता दो, डीडीटी कैसे मेटाबोलाइज होता है, ऐसे कुछ क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। क्लोरोफॉर्म की कितनी कंसंट्रेशन हार्मलेस है, कितनी कंसंट्रेशन पे डिजीनेस आने लगती है, वो सब चीज़ें। तो यहाँ पे मैं इस चैप्टर को यहीं पे, मतलब कल, कल जो है जो लेक्चर आएगा, जो नेक्स्ट लेक्चर होगा, उसमें हम इस चैप्टर को पूरी तरीके से ख़त्म कर देंगे, ठीक है। अभी हमने haloarenes में न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन की बात नहीं की है, तो उसमें हम बात करेंगे। तब तक के लिए बेटा तुम पढ़ाई करते रहो, जो भी चीज़ें उनका डे बाय डे रिवीजन करते रहो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये एक चैप्टर ऐसा है जिसमें समय ज़्यादा ही लगता है। कोचिंग वगैरह में तो एक एक महीना ये चैप्टर चलता है। तो इसका रिवीजन करते रहो, और फिर हम जब अल्कोहल्स पे आएंगे तो बहुत जल्दी जल्दी चैप्टर्स आगे बढ़ेंगे। मैंने यहाँ पे E2 elimination discuss कर दिया है, E1 elimination हम डिस्कस करेंगे in the chapter of, in the chapter of alcohols, है ना, डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल्स में। तो रोज के बेटा रिएक्शन बहुत सारी हैं, भूल जाओगे, कंफ्यूजन होगा, तो इसके लिए रोज का रोज, रोज का रोज, रोज का रोज रिवाइज करते रहो, खूब रिवाइज करो, एग्जॉस्टिव रिवीजन करो, ठीक है। रात में सोते हुए भी रिएक्शंस पढ़ के एक बार सो, और उठते हुए रिएक्शंस पढ़ो, तब जाके याद रहेंगी, वरना किसी को याद नहीं रहती, मुझे भी नहीं याद रहती थी, ठीक है ना। तो चलो पढ़ाई करते रहो, all the very best, thank you.